नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे। Welcome to my new vlog. और यहाँ पे जैसा कि आपको पता, मैं Indu के पास आई हुई, Indu की तबीयत ख़राब है तो फिर शाम का टाइम तो हो ही रहा था, कपड़े वगैरह जो भी ऐसा काम था मैंने कर लिया। तो मैंने सोचा चलो मैं साथ साथ खाना भी बनाती जाऊंगी, क्योंकि फिर या तो भैया को आके बनाना पड़ेगा या फिर अगर मैं उधर भी जाके बनाऊंगी फिर लेके आना पड़ेगा। तो मैंने सोचा चलो जब मैं यहाँ पे ही आई हुई हूँ तो यहीं पे ही इनके लिए खाना बना दूंगी। तो मैंने फ्रिज में देखा है सब्जी तो कई थी, मैं फिर लेके आई हूँ बीन्स, गोभी भी थी, शिमला मिर्च। तो मैंने बच्चों से पूछा, मैंने कहा क्या बनाऊँ, तो बच्चे कहने लगे कि मम्मा बीन्स की सब्जी बना लो, क्योंकि ये खुश होकर खा लेते हैं अच्छे से। तो मैं ले आई हूँ धो के, और अब इनको काट लूँगी और यहीं पे ही बैठ के मैं काट लूँगी, क्योंकि इसमें थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है। तो मैंने सोचा चलो इनके पास यहीं बैठ जाऊंगी। और Indu लेटी हुई है और इसके पापा देख रहे हैं टीवी। और बल्कि Indu तो कह रही थी कि बस खिचड़ी बना ले, सब खिचड़ी खा लेंगे। तो मैंने सोचा, मैं कहा नहीं, दोपहर के टाइम भी ऐसा ही खाया होगा, सुबह तो बनाया था भैया ने खाना। और मैं कहा नहीं चलो कोई नहीं, जब बनानी मुझे, मैं कहा चलो रोटी सब्जी बना दूंगी, क्योंकि बच्चे अच्छे तरीके से पेट भर के खा लेंगे खाना। तो यहाँ बस मैंने बीन्स तो काट ली थी और मैं आई थी फिर वापस से रसोई में। तो यहाँ पे मैंने देखा आलू, तो मुझे आलू नहीं मिले। फिर मैंने Indu से पूछा, मैंने कहा आलू तो है नहीं, मिले नहीं। तो वो कह रही थी कि रखे होंगे, तो मैंने देखा कहीं नहीं मिले, थे नहीं, मतलब ख़त्म हो रहे थे, दो छोटे छोटे से ही पड़े थे। तो फिर मैंने वो बीन्स रख दिया साइड में, क्योंकि बिना आलू के तो कोई भी सब्जी नहीं बनेगी, ना गोभी की, ना शिमला मिर्च की और ना बीन्स की। तो मैं कहा चलो जब भैया आएंगे उधर से शॉप से तो उनको बोल देंगे कि आलू लेते जाएंगे सुबह बच्चों के लिए, फिर बना देंगे सुबह नाश्ते में। तो वो मैंने रख दी साइड में। और अब मैं बनाने लगी हूँ दाल चावल, क्योंकि दाल चावल भी बच्चे अच्छी तरीके से पेट भर के खा लेंगे, खा लेते हैं। तो दाल मैंने भिगो दी, चावल भिगो दिए और यहाँ बस अब करने लगी हूँ तड़के की तैयारी। और दाल मैं बनाऊंगी अरहर की। वैसे तो अरहर की दाल मैं हमेशा बाद में ही तड़का लगाती हूँ, लेकिन आज मुझे थोड़ी सी जल्दी हो इसलिए क्योंकि गुड्डू फिर ट्यूशन से आ जाएगी, घर पे कोई नहीं था। और दिन में तो चलो थोड़ी देर रह भी लेता है बच्चा, अब रात ही हो गई थी, अंधेरा हो गया था, अब तो छः बजे के बाद ही अंधेरा हो जाता है बिल्कुल। तो फिर थोड़ा सा आदत भी नहीं है और अंधेरे में बच्चा डर भी जाता है। तो मुझे है कि जब तक गुड्डू ट्यूशन से आए तब तक मैं वापस घर चली जाऊँ। तो इस वजह से थोड़ा जल्दबाजी की वजह से तो मैंने सोचा ला पहले ही तड़का लगा दूंगी। तो यहाँ मैंने सारा सामान ढूंढ के निकाल लिया। वैसे <laughs> मुझे पता नहीं था कौन सा सामान कहाँ रखा है।
तो कुछ तो मैंने Indu से पूछा जाके अंदर ही, मैं कहा कहाँ रखा, उससे पूछ लिया, और कुछ मैंने अपना ढूंढ ढांड के निकाल लिया। पहले मैं काफ़ी देर मसालेदानी ढूंढती रही, लेकिन मसालेदानी मुझे मिली नहीं। फिर वो कहने लगी कि ये डब्बे हैं, इनमें है सामान, तो फिर मैंने ये निकाल लिए। तो वही है, जब करना हो काम तो <laughs> उसकी ये नहीं है कि भाई हमें सामान नहीं मिल रहा। जब हम कोशिश करते हैं किसी काम को करने की तो सारा ही हो जाता है, जैसे भी कैसे। थोड़ी सी है कि मुझे टाइम लगा सामान को देखने में, हालांकि इतना टाइम भी नहीं मैंने पूछ लिया, और रखा तो सब सामने ही है, कुछ भी ऐसा नहीं है कि कहीं और रखा। तो अपना किचन में ही जो भी मुझे सामान की ज़रूरत पड़ी वो मैंने निकाल लिया। और अब बस एक टमाटर डाल के लगा दिया है तड़का। और अरहर की दाल थोड़ा सा जल्दी बन जाती है और Indu भी खा लेगी। वैसे तो वो मैं उसे बोल रही थी मैं कल तेरे लिए खिचड़ी बना दूँ, तो कह रही थी कि नहीं, डॉक्टर ने मुझे बोला कि सारे कुछ खाना, ऐसा कुछ नहीं है कि मतलब खाना नहीं। तो यहाँ पे फिर मैंने देखे दाल तो मैं तो लगा दिया है तड़का, साथ साथ में बस मुझे फिर भिगोना नहीं मिला चावल बनाने के लिए। चावल मुझे बनाने थे तो मैंने काफ़ी देर ढूंढा तो बना मिला नहीं जिसमें चावल बनाने, छोटा तो मिल गया था। फिर Indu भी आ गई थी, वो भी देखती रही, वो कह रही थी कि पता नहीं सुनीता ना कहाँ रख दिया होगा, तो मुझे मिला नहीं था। फिर मैं बाद में लेके आई थी, ये ना Indu ही आई थी वो देखने के लिए कि कहाँ गया भिगोना, मिला नहीं। तो फिर ये जो दूध वाला वो कहने लगी कि यही खाली कर ले, इसमें ही बना लेना। थोड़ा सा दूध था इसमें, ज़्यादा नहीं था। तो मैंने सोचा चलो ठीक है, क्योंकि छोटे बर्तन में चावल बनेंगे भी नहीं में और बड़े से में ही अच्छे बन जाते हैं। तो यहाँ मैंने आटा बना के रख दिया, जब तक सॉफ्ट सा हो जाएगा। और ये सब्जी रख दी है साइड में, का सुबह बन जाएगी बच्चों के लिए। और बस जो ये दूध का भिगोना अभी इसको कर लूँगी खाली, फिर छोटे वाले भिगोने में रिता कर रख दूँगी। और ये आ, सारा तो ये बाद में इनके काम आ जाएगा, या रात को पी लेंगे बच्चे, पी लेंगे। और ये भिगोना धो के रख दूंगी मैं चावल बनने के लिए। और यहाँ रूई आई हुई है, रूई अपनी मम्मी को दे रही है ओ आर एस घोल के, हर दो घंटे के बाद या एक घंटे के बाद देना है उसे, वो पैकेट से दिए हुए डॉक्टर ने। तो वो मुझे पूछ रही थी कि मम्मा ये कितना डालना, तो मैं उसे बोल, बोल रही, मैंने कहा अपनी मम्मा से ही पूछिया बेटा, मुझे पता नहीं कि एक चम्मच डालना है या पूरा पैकेट। तो फिर वो जब Indu के पास <laughs> वो पूरा पैकेट ही डाल के लेती गई, और वो पीना भी नहीं था उस टाइम। तो Indu फिर उसे गुस्सा कर रही थी कि तू पूछ तो लेती, बस उसे डैडी ने बोला होगा ना कि अपनी मम्मा को वो देना ग्लूकोज जो इलेक्ट्रॉल होता है वो देना है घोल के हर एक घंटे बाद। तो वो दूसरा पैकेट लेगी, उसमें दूसरा भी होगा, वो एक दिन में एक ही पीना था। तो बच्चे कभी कभी <laughs> वो तो बेचारी प्यार से लेगी कि चल मैं अपनी मम्मी का ध्यान रखूं और दे दूं ना, लेकिन उससे गलती से वो दूसरा डल गया, मुझे भी नहीं पता था कि ये दूसरा। तो फिर उसे Indu ने डांट दिया। फिर मैं उसे कहती, मन का बेटे जब भी देगी अपनी मम्मी से पूछ के देना। मैं कहा, मैंने उसे बोला भी, मैं कहा पूछ ले बेटे, मुझे नहीं पता कौन सा कैसे देना। तो बस उसने सोचा कि यही देना, डैडी ने ये दिया होगा उसके सामने, तो वो वही दे दिया।
तो यहाँ देखिए जी, बस मैंने एक गैस पे दाल रख दी, एक पे चावल रख दिए और तीसरे पे मैं सेकने लगी हूँ रोटी। रोटी तो चावल के साथ पाँच सात ही बनाऊंगी, ज़्यादा नहीं बनाऊंगी क्योंकि बच्चे तो चावल ही पे, पेट भर के खा लेते हैं। तो रोटी मेरी बन गई है, दाल भी बन गई है, बस रह गए हैं चावल। तो इनको मैं निचोड़ दूंगी, जो मांड है इनका निकाल दूंगी अच्छी तरीके से। और ये चावल खाना हमारा बस बनके तैयार हो गया। साथ साथ ही बस मैंने ये बर्तन भी धो दिए थे जो जैसा प्रांत वगैरह थी, क्योंकि सुबह ही फिर बनानी पड़ेगी, मैं कहा ऐसा रखूँगी तो। और सुनीता तो अब सुबह ही आएगी, अब तो वो करके चली गई थी। मैं कहा अभी ये सारे फिर मैंने बर्तन धो के रख दिए थे। तो खाना हमारा देखिए तैयार हो गया है। और मैं बच्चों को पूछ रही थी, मैं कहा अभी खाओगे या फिर तेरे डैडी आएंगे तब खाओगे? तो बच्चे कहने लगे नहीं मम्मा दे दो, भूख लग रही, क्योंकि मैं बता रही थी कि दोपहर के टाइम भी खाया नहीं था बच्चों ने खाना। तो यहाँ पे मैंने उनको दे दिया सबको, किसी ने दाल चावल लिया, किसी ने बुरा चावल लिया, तो सबको दे दिया। और Indu को भी दे दूंगी, उसने भी दोपहर के टाइम कुछ नहीं खाया। वो कह रही थी कि भूख ही नहीं लगी, दवाई जब खाते रहते हैं ना तो दवाइयों से ही पेट सा भरा रहता है। और कुछ उसने दवाई भी ले रखी है, ऐसे ही लेट रही, मतलब नींद भी नहीं आ रही, कह रही थी कि नशा सा हो रहा है, ऐसा हो रहा। तो यहाँ मैं बस सभी को दे दूंगी खाना। और जैसा अरहर की दाल बनाई तो ईशू को हो गए सुनते ही परेशान कि अरहर की क्यों बनाई मम्मी, गाँव वाली बनाती, ईशू अरहर की दाल नहीं खाती ना गुड्डू, तो इस वजह से। तो यहाँ वो कह रही थी कि मम्मी मुझे बुरा चावल दे दो, तो पहले उसे दिया बुरा चावल, फिर रूही भी कहने लगी बाद में कि मम्मी मुझे भी बुरा चावल दे दो, तो पहले इन्होंने दाल चावल खाए फिर बुरा चावल। तो सारे बच्चों को ही मैंने फिर Indu के पास बिठा दिया, मैं कहा यहीं बैठ के खा लो। और बस फिर साथ साथ उसको भी दे दूंगी Indu को, मैं कहा वो भी खा लेगी, बच्चों के साथ सी बैठ के थोड़ा सा खा सी लेगी। और अब तो गरम गरम ठीक रहेगा खाना, भैया तो थोड़ा लेट ही आएंगे, ये जल्दी तो आएंगे नहीं, तो मैं कहा चलो साथ साथ खा लो। और बच्चों को मैंने इसके पास ही बिठा दिया क्योंकि वो तो बैठी थी बिस्तरे में, अब उठ नहीं पा रही थी इतना। और यहाँ पे फिर ठंड भी ज़्यादा हो रही थी, बहुत ज़्यादा ठंड थी, तो मैंने ये कपड़ा डाल के बच्चों को बिठा दिया। आप सब बोलोगे कि बेड पे बिठा दिया तो उसके लिए सॉरी, बस मैंने इसलिए बिठा दिया, मैं कहा चलो सारे एक जगह ही बैठ के खा लेंगे, बच्चे भी आराम से खा लेंगे और Indu भी, Indu तो बैठी थी वहाँ पे, तो इस वजह से। तो यहाँ पे देखिए सबका चल रहा है खाना, तो मैंने सबको दे दिया। अब थोड़े से मैं ले जाऊंगी उधर दाल और चावल, ज़्यादा नहीं ले जाऊंगी, थोड़े से चावल तो मैं गुड्डू के लिए और कन्हैया के लिए ले जाऊंगी, थोड़े थोड़े में खा लेंगे। और दाल तो गुड्डू नहीं खाएगी, कन्हैया और इसके पापा खा लेंगे। हमारे लिए थोड़ी सी सब्जी बची हुई वहाँ पे, तो रोटी मैं जाके बना लूंगी वहाँ पे। थोड़ी ली मैंने, ज़्यादा नहीं ली। वहाँ का ये क्या नाम, ये थोड़ी सी तो मेरी सब्जी बची हुई, थोड़ी ये ले लूँ, फिर जाकर रोटी बना लूँगी। तो यहाँ एक डब्बी में मैंने दाल ले ली, एक में चावल ले लिया और बस अपना खाना कर लिया है पैक। और अब बस चलते हैं हम उधर, और लेट ही हो गए थे, साढ़े सात बजे ही गए थे, तो हम पहुंच जाएंगे। तो खाना मैंने बना दिया और सबको मैंने खिला भी दिया। यहाँ पे कैसा बना खाना?
अच्छा था।
अच्छा था। क्या खाया?
दाल चावल।
<laughs> तो सबने खा लिया है, बस इसके चाचू रह गए और मैं अभी आए नहीं, जब आएंगे तो उनका रख दिया मैंने। और थोड़ा सा मैंने अपने लिए भी ले लिया दाल चावल, और बस जाके मैं रोटी बना लूँगी। और बस अब चलते हैं क्योंकि टाइम हो गया है सवा सात, सात मुझे लगे सात पाँच हो गए होंगे। और अब उधर गुड्डू साढ़े सात तक आ जाती है, तो अब रात हो रही, कन्हैया भी नहीं आया होगा दुकान से, तो लेट हो जाएंगे। इस वजह से उसके जाने से पहले पहले चलेंगे, क्योंकि फिर बच्चा दिन में तो फिर भी वहाँ रह ले थोड़ी बहुत ही देर, लेकिन रात को नहीं रहने की, रात को डर जा। तो चल रहे फिर हम हैं। सुबह को मैं तो कह दी, मैं कहा फिर बच्चों को उधर ही भेज दे मेरे साथ, मैं वहीं ही भेज दूंगी फिर।
फिर सारा ही सामान लेके जाना।
हाँ मौसी जी भेज दो।
ईशु तो आ जाएगी।
मुझे भी ट्वेंटी फाइव में जाए हुए बहुत दिन हो गए। हाँ मम्मा इसका रोज का काम छूट जाता है।
तो कल को बेर कल को देख लियो कैसा बनाना प्रोग्राम,
जो भी कहो ट्वेंटी फाइव सबसे अच्छी बस थी।
कल को देख लियो आके स्कूल तक कैसा बनाना प्रोग्राम है। हैं
अब बेटे देखना पड़ेगा सारा सामान।
सारा सामान ड्रेस वगैरह सारी लेनी पड़ेगी फिर उसी हिसाब से।
ओ माँ फिर थोड़ी देर रुक के वो देख लेंगे फिर।
बेटे दीदी आने वाली, फिर लेट हो जाएंगे हम वहाँ से। तो जी बस चलो हम चल रहे, ठीक है, फिर फिर गुड्डू आने वाली है, मुझे नु है। ठीक है बाय। कैप लगाई सू चाचू की कैप ले वो पीयू से एक कैप दे दे बेटा। तो जी चल रहे हैं बस हम, और मैंने टाइम बताया ही आपको, सवा सात हो रहे हैं, वैसे हुए नहीं होंगे, आ गया घड़ी। चलो फिर जी अंधेरा हो रहा बिल्कुल। अब वो आलिया बता, वो उसे कह दो उनको चल, उसे चलने की हो रही है, चलूँ मैं भी। आई सु जल्दी। हाँ इनकी हो रहा ठंड हो रही बहुत ज्यादा और अंधेरा हो रहा पूरा। तो जी हम आ गए थे उधर से, और आने के बाद बस दिया लगा दिया। और अब सबसे पहले सेक रही हूँ मैं रोटी, रोटी बनाने लगी। सब्जी तो कुछ उधर से ले आई दाल, और कुछ रखी है दोपहर की आलू गोभी की जो सब्जी बनाई थी वो, और बस रोटी सेक दूंगी। और गुड्डू भी आ गई है, अभी अभी आई वो भी हमारे आने के बाद ही। और बस अब खा लेंगे खाना, फिर रेस्ट करेंगे। और वीडियो का एंड करूंगी मैं यहीं पे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। तो फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, राधे राधे।